नमस्कार, मैं प्रिया। आज अठारह अप्रैल, चलिए जानते हैं Bihar की पच्चीस बड़ी खबरों को। बीस से DD Bihar पर हाई स्कूल के छात्रों की होगी पढ़ाई। छोटी कक्षा के छात्रों के बाद अब हाई स्कूल के छात्रों की पढ़ाई का आयोजन करवाया जा रहा है, जिसके तहत 20 से DD Bihar पर हाई स्कूल के छात्रों की पढ़ाई शुरू होने जा रही है। खबरों की माने तो नौवीं और दसवीं कक्षा के छात्र के लिए DD Bihar पर एक घंटे की कक्षा चलाई जाएगी, जिसके लिए डीईओ, डीपीओ माध्यमिक शिक्षा के निर्देश जारी कर दिया गया है, जिसके बाद सभी हेडमास्टर अठारह अप्रैल तक अपने स्कूल के छात्रों को यह कक्षा चलाने की जानकारी दे देंगे। कोरोना प्रभावित एक और व्यक्ति ने गंवाई अपनी जान। Bihar में कोरोना से दूसरे व्यक्ति ने दुनिया को अलविदा कह दिया है। यह वही युवक है जो Vaishali का रहने वाला है, जो कि Patna एम्स में भर्ती था। अस्पताल की माने तो उस युवक की पहले से ही कई तरह के इलाज चल रहे थे और यही कारण है कि वह तेईस मार्च से Patna के कई अस्पतालों में अपनी जांच करवा रहा था, जिसके बाद प्रशासनिक महकमे में अफरा तफरी का माहौल है। वहीं Bihar स्वास्थ्य विभाग के लिए भी चुनौतियां बढ़ गई है, क्योंकि यह युवक कई दिनों से Patna में घूम रहा था। ऐसे में Patna में कई लोगों में कोरोना होने की आशंका और ज्यादा बढ़ गई है। Vaishali के कोरोना पॉजिटिव व्यक्ति के Patna के दो अस्पतालों में हुई थी इलाज। Bihar के Vaishali जिले के युवक में कोरोना के पॉजिटिव मिलने के बाद Patna में भी कोरोना के फैलने की आशंका जताई जा रही है, क्योंकि प्रभावित व्यक्ति कुछ दिनों पहले Patna आया था, जिसके बाद लगभग सत्तर लोगों की पहचान कर ली गई है। वहीं उस व्यक्ति द्वारा भ्रमण किए गए स्थानों को भी पूरी तरीके से बंद कर दिया गया है। कई जिलों में जल स्तर में हुई बारह फीट तक बढ़ोतरी। भले ही कोरोना अभी आम नागरिकों के लिए परेशानी का सबब बनी हुई है, वहीं दूसरी तरफ कोरोना के कारण हुए लॉकडाउन ने प्रकृति को काफी ज्यादा फायदा पहुंचाया है, जिसके तहत Bihar के कई जिलों में भूगर्भ जल स्तर में बारह फीट तक वृद्धि देखी गई है। वहीं पीएचईडी विभाग के सर्वे ने यह बात सामने आई है कि पिछले साल की तुलना में भूजल स्तर में बढ़ोतरी हुई है। खबरों की माने तो Bihar के गया, जहानाबाद, औरंगाबाद, दरभंगा और कैमूर जिले में भूजल स्तर में अच्छी बढ़ोतरी देखी गई है, जिससे कि गर्मी में लोगों को राहत मिलने की उम्मीद जताई जा रही है। Bihar माध्यमिक शिक्षक संघ ने शिक्षा मंत्री कृष्णनंदन वर्मा को बताया लापरवाह। पूर्व सांसद और Bihar माध्यमिक शिक्षक संघ के महासचिव शत्रुघ्न प्रसाद सिंह ने Bihar सरकार के शिक्षा मंत्री कृष्णनंदन वर्मा पर टिप्पणी की है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि शिक्षा मंत्री के द्वारा प्रकाशित सरकारी प्रेस विज्ञप्ति जनता की गाढ़ी कमाई से अर्जित राशि का दुरुपयोग है। पांच साल बेपरवाह रही सरकार अपने ही लिखित वादों को शर्मसार कर रही है। शिक्षकों के लिए बड़े बड़े दावे करने वाली सरकार ने इतने दिनों बाद भी शिक्षकों के लिए कुछ नहीं किया है। नियमों का पालन नहीं करने वाले पर अब सख्त से सख्त कदम उठाएगी पुलिस। पुलिस के बार बार समझाने के बावजूद कुछ लोग अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे हैं और नियमों का पालन करना जरूरी नहीं समझ रहे हैं और यही कारण है कि अब ऐसे लोगों पर सख्ती से पेश आने के लिए डीजीपी Gupteshwar pandey ने सख्ती दिखाते हुए यह साफ कर दिया है कि जो लोग पुलिस के साथ अच्छी तरीके से पेश नहीं आएंगे उनके खिलाफ सख्त से सख्त कदम उठाए जाएंगे। इतना ही नहीं, उन्होंने यह भी आश्वस्त किया है कि इस तरीके से बर्ताव करने वाले व्यक्तियों को एनएसए के तहत सबक सिखाया जाएगा।
Vaishali वाले कोरोना प्रभावित व्यक्ति के संपर्क में 100 लोगों के आने की आई खबर। Vaishali के राघोपुर में कोरोना प्रभावित व्यक्ति ने सभी की परेशानी बढ़ा रखी है। खबरों के माने तो वह व्यक्ति लगभग 100 लोगों के संपर्क में आया था, जिसमें से कुछ लोगों को आइसोलेशन में डाल दिया गया। वहीं बाकी लोगों की पहचान करने में प्रशासन जोर शोर से जुटा हुआ है। हालांकि आधे से ज्यादा लोगों का सैंपल लेकर जांच के लिए भेज दिया गया है, जिसके बाद ही पता चल पाएगा कि एक इस व्यक्ति से कितने लोगों में कोरोना पहुंचा है। Begusarai में शुरू हुआ door to door corona screening. Corona से प्रभावित लोगों की पहचान के लिए डोर टू डोर स्क्रीनिंग मुहिम की शुरुआत Begusarai जिले से कर दी गई है, जिसके तहत पूरे जिले में बारह सौ पंचानवे टीम को इस काम पर लगाया गया है। वहीं डोर टू डोर स्क्रीनिंग पर डीएम अरविंद कुमार वर्मा ने बताया कि 16 से 23 अप्रैल तक चलने वाले इस मुहिम के लिए इस टीम को लगाया गया है ताकि ज्यादा से ज्यादा घरों की जांच की जा सके। वहीं मीडिया में भी यह बताया गया है कि अभी तक Begusarai जिले में छह सौ तिहत्तर सैंपल्स को Patna में जांच के लिए भेजा गया है, जिसमें से छह सौ साठ सैंपल्स कोरोना जांच की प्रक्रिया को पास कर चुके हैं। ग्रामीण पथों और पुलों का निर्माण 20 अप्रैल से होगा शुरू। सरकार ने आदेश जारी करते हुए यह साफ कर दिया है कि ग्रामीण पथों और पुलों का निर्माण कार्य 20 अप्रैल से शुरू करवा दिया जाएगा। जानकारी विभाग के सचिव विनय कुमार ने सभी जिलों के कार्यपालक अभियंताओं को पत्र लिखकर दे दी है, जिससे कि सरकार ने एक लाख से अधिक मजदूरों को काम देने का भी ऐलान जारी किया है। इतना ही नहीं, सरकार ने सभी लोगों से कार्यस्थल पर सामाजिक दूरी बनाए रखने, साथ ही साथ जरूरी दिशा निर्देश का पालन करने का भी ऐलान जारी किया है। Buxar में कोरोना पॉजिटिव मिलने के बाद प्रशासन सख्ते में। Buxar में हाल ही में मिले कोरोना पॉजिटिव मामले के बाद प्रशासन अब सख्त मोड में आ गई है, जिसके तहत प्रशासन ने नया भोजपुर एरिया को पूरी तरीके से बंद करने का ऐलान जारी किया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, गुरुवार को Buxar में दो पॉजिटिव केस मिलने के बाद इलाके में अफरा तफरी का माहौल है। वहीं प्रशासन ने लोगों से संयम और धैर्य के साथ काम करने की अपील की है। डीजीपी Gupteshwar pandey के सख्ती के बाद भी नहीं आ रहे लोग बाज। डीजीपी Gupteshwar pandey ने हाल ही में सभी लोगों को सख्त लहजे में समझाते हुए मेडिकल टीम, पुलिसकर्मी और प्रशासनिक अधिकारियों के साथ सही से बर्ताव करने का ऐलान जारी किया था, जिसको अनसुना करते हुए दरभंगा में आशा कार्यकर्ताओं के खिलाफ एक अप्रिय वाकया सामने आया है। खबरों की माने तो आशा कार्यकर्ताओं पर अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों ने तब दुर्व्यवहार किया जब वह लोग प्रवासियों की जानकारी जुटाने दरभंगा के चंदनपट्टी और भालपट्टी मोहल्ले में पहुंचे थे। हालांकि बीते दिन ही डीजीपी Gupteshwar pandey ने सभी लोगों से अपील करते हुए यह साफ कर दिया था कि अगर किसी भी व्यक्ति ने इस तरीके की कोशिश की तो उसके खिलाफ सख्त से सख्त कदम उठाया जाएगा। लॉकडाउन ने बढ़ा दी लीची किसानों की चिंता। लॉकडाउन का असर हर तरह से व्यापार पर देखने को मिल रहा है। इसी क्रम में इसका असर अब लीची के उत्पादन पर भी देखने को मिल सकता है। खबरों की माने तो बंद की वजह से लीची के किसानों और व्यापारियों की समस्या बढ़ गई है। लीची की फसल तैयार होने में महज एक महीने का समय ही रह गया है, लेकिन इसकी पैकेजिंग के लिए बक्से बनने का काम शुरू भी नहीं हुआ है। वहीं बंद के कारण अभी पैकेजिंग का काम होना असंभव लग रहा है। हालांकि मुजफ्फरपुर के डीएम चंद्रशेखर सिंह ने यह भरोसा दिलाया है कि लीची को लेकर एक प्लान तैयार किया जाएगा, जहां पर सभी आवश्यक कदम उठाए जाएंगे।
तेज प्रताप यादव ने की अपने जन्मदिन के दिन लालू की रसोई की शुरुआत। बीते दिन तेज प्रताप यादव ने अपना जन्मदिन मनाया था, जहां पर उन्होंने अपने जन्मदिन के दिन अपनी मां राबड़ी देवी से आशीर्वाद दिया। वहीं अपने पिता को याद करते हुए उन्होंने कमजोर तबके के लोगों के लिए लालू की रसोई की शुरुआत की। इसके माध्यम से वह हर रोज करीब पाँच सौ लोगों का खाना खिलाने की जिम्मेदारी उठा रहे हैं। इसके साथ ही जन्मदिन के शुभ अवसर पर आरंभ हुए इस पहल के दिन तेज प्रताप यादव ने खुद खाना बनाया था। मुस्लिम संगठनों ने की रमजान के महीने में घर से नमाज पढ़ने की अपील। कोरोना ने वर्तमान समय में सभी आम नागरिकों की परेशानी बढ़ा रखी है। वहीं सरकार भी अपनी तरफ से लगातार कोशिश कर रही है कि कोरोना का रोकथाम जल्द से जल्द किया जा सके। इसी बीच रमजान की तारीख पड़ी है, जिसको ध्यान में रखते हुए ही Bihar के मुस्लिम संगठनों ने सभी लोगों से अपील करते हुए अपने अपने घरों में नमाज और पूरी तरह नियमों का पालन करने की अपील की है। वहीं खबरों की माने तो रमजान का चांद अगर 24 अप्रैल को दिखाई देता है तो रमजान का महीना 25 अप्रैल से शुरू हो जाएगा, जिसके बाद आने वाले एक महीने तक मुस्लिम भाई बहन दिन में रोजा रखेंगे और रात में इबादत करेंगे। राज्यपाल ने विश्वविद्यालय को भी ऑनलाइन पढ़ाने का दिया सुझाव। राज्यपाल फागू चौहान ने लॉकडाउन की बढ़ती अवधि को देखते हुए सभी विश्वविद्यालयों को ऑनलाइन पढ़ाने का सुझाव दिया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि छात्रों को ईमेल आदि और विभिन्न तकनीक संचार माध्यमों से शिक्षण देते हैं, उनके मूल्यांकन का भी कारगर व्यवस्था करने की जरूरत है। इसके साथ ही सभी कुलपतियों को आदेश भी भेज दिया गया है ताकि छात्रों का समय बर्बाद न हो और समय पर वो अपना सिलेबस भी कंप्लीट कर लें। 20 अप्रैल से Bihar में खुलेंगे सरकारी कार्यालय। उक्त जानकारी Bihar सरकार की तरफ से जारी की गई है, जिसमें यह साफ तौर पर कहा गया है कि सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से जारी दिशा निर्देश के मुताबिक 20 अप्रैल से Bihar में सरकारी दफ्तर खुल जाएंगे। विभाग की ओर से गाइडलाइन जारी भी की गई है, जिसमें कुछ नियमों और शर्तों की जानकारी दी गई है। सरकार ने पहले ही साफ कर दिया था कि भले ही बीस तारीख से सरकारी कामकाज शुरू हो रहे हैं, लेकिन सभी को सामाजिक दूरी बनाए रखने की जरूरत है। बैंक में जमा हो रहे भारी संख्या के लोगों को कंट्रोल करने का डीएम और एसपी को जारी किया गया निर्देश। कोरोना के फैलती प्रवृत्ति को देखते हुए सरकार ने सख्त लहजे में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने की नसीहत बार बार दी है। वहीं कुछ दिनों में सोशल मीडिया पर आ रही खबरों में ऐसा देखा गया है कि बैंक के बाहर जमा हुए लोगों के बीच में सोशल डिस्टेंसिंग नाम की चीज नहीं दिखाई दे रही है। इसी को ध्यान में रखते हुए सरकार ने डीएम और एसपी को भारी संख्या में लोगों को कंट्रोल करने का निर्देश जारी किया है, जिसके तहत उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैंक के आला अधिकारियों से इस संबंध में बातचीत भी की है। योगी सरकार के फैसले से खुश है तेजस्वी यादव। जहां एक तरफ नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव आए दिन सरकार के फैसलों पर सवाल उठाते रहते हैं, वहीं दूसरी तरफ इस बार तेजस्वी यादव ने योगी आदित्यनाथ के फैसले पर खुशी जाहिर की है। दरअसल योगी आदित्यनाथ ने हाल ही में राजस्थान के कोटा में फंसे उत्तर प्रदेश के छात्रों को वापस बुलाने का आदेश जारी किया था, जिसके बाद तेजस्वी यादव ने कहा कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का यह कदम सराहनीय है, लेकिन Bihar का क्या करे, जहां हजारों छात्र कोटा के जिलाधिकारी से विशेष अनुमति लेकर आए हैं, लेकिन Bihar सरकार ने उन्हें Bihar सीमा पर रोक प्रदेश में घुसने नहीं दिया।
लॉकडाउन के बीच नेशनल हाईवे पर खुल जाएंगे होटल और ढाबे। लॉकडाउन में एनएच प्रबंध होटल, रेस्टोरेंट, ढाबा को कुछ शर्तों के साथ खोलने का Bihar सरकार ने ऐलान जारी किया है। खबरों की माने तो कोविड नाइन्टीन के फैलते असर को देखते हुए क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक के बाद यह निर्णय लिया गया है। इतना ही नहीं, बंद के दौरान मालवाहक वाहन के चालक खलासी को भोजन को लेकर किसी भी तरह की परेशानी ना हो, इसके लिए भी परिवहन सचिव श्री संजय कुमार अग्रवाल ने एनएच पर ढाबा खोलने का आदेश जारी किया है, जिसकी जानकारी परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने ही दी है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने जनता के नाम जारी किया संदेश। लॉकडाउन की परिस्थिति के बीच बीते दिन मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने जनता के नाम संदेश जारी किया है, जिसमें उन्होंने कहा कि सरकार आपके लिए पूरी तरह से तैयार है, आपको किसी प्रकार की कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। इतना ही नहीं, मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने कोरोना की इस परीक्षा को साथ मिलकर पास करने का आश्वासन भी दिया है। इतना ही नहीं, मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने बाहर दूसरे राज्य में फंसे लोगों के लिए भी जरूरी सहायता पहुंचाने का आश्वासन दिया है। सुशील मोदी ने चिकित्सा, पुलिस और सफाई कर्मियों के साथ साथ बैंक कर्मियों की भूमिका को भी सराहा। जहां एक तरफ हर कोई चिकित्सक, पुलिसकर्मी और सफाई कर्मियों को धन्यवाद करने में लगा हुआ है, वहीं इन सबके बीच बैंक कर्मी कहीं ना कहीं पीछे छूट जाते हैं। मगर उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने बैंक कर्मियों का नाम लेकर भी उनकी भूमिका की सराहना की है, क्योंकि ऐसे समय में बैंक कर्मी लगातार आम नागरिकों को बैंक से संबंधित किसी भी काम में परेशानी न आए, इसके लिए बैंक में काम कर रहे हैं। जिसके तहत सुशील कुमार मोदी ने कहा है कि राज्य में बैंक मित्र जो सुदूर ग्रामीण क्षेत्र में ग्राहक सेवा केंद्रों के माध्यम से राहत पैकेज की राशि का वितरण कर रहे हैं, जिसके तहत केंद्र और राज्य सरकार द्वारा घोषित आठ हजार करोड़ से ज्यादा की राहत राशि का वितरण कर बैंक गरीबों की सेवा कर रही है। दिल्ली से Nalanda एक कोरोना मरीज ने कई जिलों की बढ़ाई परेशानी। कोरोना का प्रभाव दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है, वहीं Bihar में भी इसके कई मामले सामने आए हैं। Patna के जिलाधिकारी कुमार रवि ने उन्नीस जिलों के डीएम को एक खत लिखकर कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव पाए गए एक शख्स का जिक्र करते हुए दिल्ली से Patna की एक फ्लाइट की डिटेल्स भेजी है, जिसने प्रशासन के साथ साथ आम लोगों की परेशानी और ज्यादा बढ़ा दी है। वहीं भेजे गए अपने पत्र द्वारा डीएम कुमार रवि ने उस व्यक्ति के संपर्क में आए सभी लोगों की जाँच करने का निर्देश जारी किया है। जानकारी के अनुसार उस विमान से सफर करने वाले उनहत्तर यात्री Bihar में आए थे और जो कि अलग-अलग जिलों में फिलहाल रह रहे हैं। सांसद मनोज झा ने मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर कसा तंज। राज्यसभा सांसद मनोज झा ने Nitish Kumar पर तंज कसते हुए कहा है कि तेजस्वी यादव के लगातार आगाह करने के बावजूद नीतीश सरकार कोरोना को लेकर गंभीरता से काम नहीं कर रही है। इसके तहत सांसद मनोज झा ने हाल ही में अपना एक वीडियो जारी किया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि जिन लोगों ने पिछले कुछ दिनों में पार्टी की हो या जमात से आए हो या कोई जमावड़े का हिस्सा बने हो या सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं किया हो, उन्हें खुद सामने आना चाहिए और जाँच करवानी चाहिए, क्योंकि सरकार टेस्ट करवाने में असफल साबित हो रही है। ऐसे में लोगों को ही अब सामने आने की जरूरत है। लॉकडाउन के बीच पर्यावरण विभाग ने जारी की क्विज प्रतियोगिता। जहां एक तरफ कोरोना के बढ़ते असर के कारण सरकार ने सब कुछ बंद करने का ऐलान जारी किया है, वहीं दूसरी तरफ सरकार आम लोगों के लिए कुछ न कुछ नया लेकर आ रही है। इसी क्रम में Bihar का पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग भी एक क्विज प्रतियोगिता लेकर आया है, जिसमें भाग लेने और सही जवाब देने पर विभाग की तरफ से इनाम भी दिए जाएंगे। इसे आप घर बैठे बैठे लोगों का मनोरंजन भी हो जाएगा, साथ ही पर्यावरण से जुड़ी बातों का ज्ञान भी हो जाएगा। जिसके लिए अब आपको पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग की सोशल मीडिया अकाउंट या फिर ट्विटर अकाउंट पर जाकर क्लिक करना होगा और पूछे गए सवाल का सही जवाब देना होगा।
जिसके लिए आपको विभाग के फेसबुक अकाउंट के लिए www.facebook.com/defccofficial या फिर ट्विटर के लिए twitter.com/defccofficial पर जाकर जवाब देना होगा। बीसीसीआई ने श्रीलंका में आईपीएल के आयोजन पर हो रही चर्चा पर की टिप्पणी। आईपीएल के अनिश्चित समय के लिए स्थगित होने के बाद जगह जगह से ऐसी खबरें सामने आ रही है कि शायद आईपीएल का आयोजन श्रीलंका में करवाया जा सकता है और यह खबरें भी सामने आ रही है कि क्योंकि श्रीलंका क्रिकेट आईपीएल के आयोजन को इच्छुक दिखाई दे रहा है। वहीं बीसीसीआई ने इस पर सफाई देते हुए कहा है कि अभी फिलहाल कोविड नाइन्टीन की परेशानी से पूरी दुनिया जूझ रही है, ऐसे में आईपीएल के आयोजन पर चर्चा करने का कोई मतलब नहीं है। इतना ही नहीं, बोर्ड के एक वरिष्ठ अधिकारी ने यह भी कहा है कि जब दुनिया में सब कुछ ठप पड़ा है तो ऐसे में बीसीसीआई भी कुछ कहने की स्थिति में फिलहाल नहीं है। वह बात अलग है कि श्रीलंका में फिलहाल कोविड नाइन्टीन के ज्यादा मामले नहीं आए हैं, शायद इसीलिए वह आईपीएल के आयोजन में अपनी रुचि दिखा रहे हैं। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके बताया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर्स का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है राकेश वर्मा, पोदार चंदन, अखिलेश कुमार यादव, अमित कुमार, उमेश कुमार, विनय यादव, रंजन कुमार, बी के सिन्हा, बबलू कुमार, जयप्रकाश कुमार, आलोक कुमार, मोहम्मद आसिफ, रसूल, जितेश कुमार, शंभू कुमार सिंह। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए। मगर आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, क्या सरकार के आदेशानुसार जरूरतवश घर से बाहर निकलने के बाद आप सभी मास्क या गमछे का इस्तेमाल करते हैं या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।